अगर कोई एलिमेंट इस एटॉमिक मास से, इस स्टैंडर्ड मास से चार गुना हैवी है अगर कोई एटम, तो उसका एटॉमिक मास चार बोल दिया। अगर कोई आठ गुना हैवी है तो उसका एटॉमिक मास आठ बोल दिया। और इन रिएक्शन, इन रिलेशंस पे जो भी कैलकुलेशन आप करोगे उन कैलकुलेशंस को बोला जाएगा स्टोइशियोमेट्रिक कैलकुलेशंस। आप इस रिलेशन को डायरेक्ट याद रखें। अगर क्वेश्चन में आपको मोल फ्रैक्शन दिए हुए हो सॉल्यूट का, तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, X B chi B upon chi B chi A into thousand upon M A, and M A is molar mass of solvent. Hello and welcome to all my dear students, क्या हाल चाल है आप लोगों के, कैसे हैं आप सब लोग? तो एक बार फिर से मैं आप सब लोगों का welcome करता हूं एक नई सीरीज जो स्टार्ट होने जा रही है आप सब लोगों के लिए, नाम है उसका MindMap सीरीज। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं केमिस्ट्री में फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है some basic concepts of chemistry, और सारी दुनिया इसको प्यार से बोलती है mole concept. ठीक है, तो कोशिश करेंगे कि लगभग 40 टू 45 मिनट्स में इस चैप्टर को खत्म किया जाए। ठीक है ना। अब बात ये आती है कि ये वाला जो चैप्टर है, ये वाला जो वीडियो है, ये कौन से बच्चों के लिए? बेटा अगर आप इस चैप्टर को पहली बार देख रहे हैं तो ये वाला वीडियो आप लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप एक क्विक रिवीजन चाहते हैं, आप देखना चाहते हैं कि जो जो फॉर्मूले आप लोगों ने पढ़े हैं क्या वो आपको याद है या फिर नहीं है, तो आप लोग इस सीरीज को देखें, इस वीडियो को देखें। अगर आप लोगों को नहीं पता mole concept क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट क्या है, ये सारी चीजें आपको नहीं पता, आपने नहीं कर रखा अच्छे से, फिर आपके लिए वीडियो नहीं है, मैं पहले से आपको बता देता हूं। ठीक है ना। तो हमारा कोशिश यही है कि एक अच्छे से, जैसा हम लोग बोलते हैं ना, MindMap का मतलब ही यही हो गया ना यार। यस, MindMap का मतलब ही यही है कि एक बहुत शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में हम लोग पूरे चैप्टर को रिवाइज कर सकें। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करें। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे पहले ना देखा हो, myself Rahul Dudi, BTech from NIT Jaipur, और पिछले नौ दस सालों से मैं स्टूडेंट्स को आईआईटी JEE नीट जैसे एग्जाम्स के लिए ट्रेन करता रहा हूं। तो ये वाला जो चैप्टर है, सिर्फ यही चैप्टर नहीं, आप लोग क्लास इलेवन ट्वेल्थ का सारा physical chemistry MindMap series में मेरे साथ पढ़ने वाले हैं। तो ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं सेशन को। आइए आज वाले सेशन में क्या-क्या चीजें हैं जो हम लोग देखने वाले हैं। हालांकि MindMap में वन शॉट है एक तरह से, तो इनका कोई बहुत ज्यादा मतलब रह नहीं जाता, बट फिर भी लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन हम लोग सबसे पहले देखेंगे, फिर mole concept के बारे में बात करेंगे, स्टोइशियोमेट्री एंड लिमिटिंग रिएजेंट जिससे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, और सबसे लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं कंसंट्रेशन टर्म्स। ठीक है, तो भैया सीट की पेटी बांध लो, है ना, कुर्सी की पेटी बांध लो, और हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन के साथ बैठो। इधर उधर कुछ है ना फालतू का कुछ और काम आपको करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस मिनट तक आप एक एकाग्र ध्यान से, है ना, आप इस चैप्टर को सुनो, ठीक है ना, तभी आपको, अगर आप लोगों ने जो अच्छे से पढ़ रखा है जिसको ढंग से रिवाइज हो पाएगा। ठीक है ना, तो आ जाओ फिर। सबसे पहली चीज हम लोग बात करेंगे लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन के बारे में। तो कौन-कौन से लॉज हैं जिनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं बेटा? सबसे पहले लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन, फिर उसके बाद लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, इसको लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन भी लिखा होता है कई जगह, law of multiple proportion, Gay-Lussac's law, और सबसे लास्ट में एवोगैड्रोज लॉ।
एक और लॉ बच जाता है इसमें, लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन, उसके बारे में भी हम लोग यहीं पर बात करने वाले हैं, ठीक है, लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन। तो सबसे पहले चीज, सबसे पहले बात आएगी लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन की। सारी दुनिया जानती है what is law of mass conservation, कि कोई भी फिजिकल और केमिकल चेंज हो उसमें जो टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट होता है वो टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट के इक्वल होता है। Mass can neither be created nor be destroyed. Yes, total mass of reactant is equal to total mass of product, अगर आपका सारा का सारा रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ है तो। एक चीज और ध्यान में रखनी है कि जो न्यूक्लियर रिएक्शंस होती है दादा, न्यूक्लियर रिएक्शंस के लिए law of mass conservation follow नहीं होता, ठीक है। ये इसमें सिर्फ और सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है, किसने ये लॉ दिया था, कब दिया था, हमारी सेहत पे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना ही हमें देखना है। चलो फिर सेकंड है लॉ ऑफ कांस्टेंट और डेफिनेट प्रोपोर्शन। ये क्या होता है, देखो जी एक एग्जांपल मैं आपके सामने देता हूं। H2 आपके सामने एग्जांपल लिखा है। Yes, law of definite proportion ये कहता है कि H2O का सोर्स भले ही कुछ भी हो, उसके जो एलिमेंट्स का बाय मास प्रोपोर्शन होगा वो हमेशा सेम होगा। जैसे हाइड्रोजन का मास हो गया 2, ऑक्सीजन हो गया 16, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बाय मास रेशियो हमेशा कितना होगा, वन इज टू एट होगा। किसमें, वाटर में। तो वाटर भले ही आप कहीं से भी लेके आओ, सोर्स उसका कुछ भी हो, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बाय मास रेशियो हमेशा फिक्स रहता है, डेफिनेट रहता है। एक और एग्जांपल लिख लेते हैं, मैंने लिख दिया CO2। CO2 का सोर्स भले ही कुछ भी हो, उसमें कार्बन हो गया 12, ऑक्सीजन हो गया 32, थ्री टू एट। कार्बन और ऑक्सीजन का बाय मास रेशियो हमेशा फिक्स रहेगा, डेफिनेट रहेगा। This is law of definite proportion. फिर उसके बाद आ गया लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, ठीक है ना। सबका स्टेटमेंट लिखा हुआ है, आप स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं, मैं आपको शॉर्ट में समझाता चल रहा हूं, ठीक है। अच्छा, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन का फॉलो होता है, समझना। देखो जैसे मान लो आपके पास दो एलिमेंट है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ठीक है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन दोनों ने आपस में रिएक्ट किया, ठीक है। इन दोनों ने आपस में रिएक्ट किया और आपस में रिएक्ट करके क्या बना लिया, हाफ ऑफ O2 से एक बार बनाया H2O। Yes, इन्हीं दोनों ने आपस में रिएक्ट करके एक बार क्या बना लिया, H2O2 बना लिया, ठीक है दादा। अब इसमें चेक करो, हाइड्रोजन का मास कितना 2, ऑक्सीजन कितना 16, इधर हाइड्रोजन 2 ऑक्सीजन 32, इन दोनों में से किसी एक एलिमेंट का मास कांस्टेंट बना दो। देखो कांस्टेंट है, हाइड्रोजन का मास दोनों में कांस्टेंट है, तो इस कांस्टेंट मास के साथ जो दूसरे एलिमेंट का मास रिएक्ट कर रहा है उसका रेशियो एक होल नंबर रेशियो होना जरूरी है। अगर ऐसा होता है दैट मींस वो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन को फॉलो कर रहा है। यस, समझ में आ गई, बहुत आसान चीज है। दो एलिमेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हैं, जैसे एक लिखा है CO, एक लिखा है CO2। आपसे कोई कहे क्या ये लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन को फॉलो करते हैं, आप बोलोगे चेक कर लो, कार्बन 12 ऑक्सीजन 16, इधर कार्बन 12 ऑक्सीजन 32, किसी एक का मास कांस्टेंट होना चाहिए, सर कांस्टेंट है। इस कांस्टेंट मास के साथ जो दूसरे एलिमेंट का मास रिएक्ट कर रहा है उसका रेशियो निकाल लो, वन इज टू टू, एक सिंपल होल नंबर रेशियो मिल रहा है। इसका मतलब ये लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन को फॉलो कर रहा है। क्लियर है, समझ में आई यहां से बात। अब उसके बाद आता है Gay Lussac's law of gaseous volume. नाम से ही पता लग रहा है ये किसके लिए एप्लीकेबल है, गैसेस के वॉल्यूम के लिए, ठीक है ना। आओ देखो, आपके सामने एग्जांपल लिखा है H2 plus Cl2 gives to HCl। ये सारी की सारी गैसेस हैं और दूसरी कंडीशन ये दादा, इन सारी गैसेस का टेम्परेचर और प्रेशर सेम है। तो अगर मान लो इसका 50 ml रिएक्ट कर रहा है तो देखो स्टोइशियोमेट्री के अकॉर्डिंग इसका भी कितना ml रिएक्ट करेगा, 50 ml, और ये कितना बनेगा दादा, 100 ml बनेगा। गैलुसेक्स लॉ बोलता है कि जब गैसेस आपस में कंबाइन हो या फिर जब गैसेस प्रोड्यूस हो रही हो तो उनके वॉल्यूम का रेशियो, उनके वॉल्यूम का रेशियो एक होल नंबर रेशियो होगा। आप चाहिए चाहो तो चेक कर सकते हो, होल नंबर रेशियो आ रहा है। समझ में आ रही है? यस। आप कहोगे सर एक और एग्जांपल ले लो, ये लो मुन्ना एक और ले ले, N two plus three H two gives two N S three. Yes, सारी की सारी गैसेस हैं, सबका टेम्परेचर प्रेशर सेम है। मान लेते हैं इसका 50 ml, तो इसका कितना आएगा 150 ml, और ये कितना बनेगा 100 ml बनेगा। इनके वॉल्यूम का रेशियो निकालिए, वॉल्यूम का रेशियो एक सिंपल होल नंबर रेशियो होगा कि नहीं होगा, चेक कर लो, one is to three is to two एक होल नंबर रेशियो है। That is Gay-Lussac's law of gaseous volume. ठीक है जी, चलो और आगे आते हैं और बात करते हैं एवोगैड्रोज लॉ। निहायती आसान है। ये क्या कहता है? ये कहता है कि अगर गैसेस का, अगर गैसेस का वॉल्यूम सेम है तो उनके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी सेम होंगे। अगर गैसेस का टेम्परेचर और प्रेशर सेम हो तो equal volume of gases contain equal number of molecules. इसका वॉल्यूम था 50 ml, इसका था 50 ml, ये था 100 ml। अगर इसके 50 ml में n मॉलिक्यूल्स हैं तो इसके 50 ml में भी n मॉलिक्यूल्स ही प्रेजेंट होंगे, और यहां पर वॉल्यूम डबल हो गया तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी डबल हो जाएंगे। That is Avogadro's law. Clear है? Equal volume of gases contain equal number of molecules. ध्यान रखना, equal number of molecules, equal number of atoms नहीं। सबसे लास्ट में आता है लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन। यूं मानो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन दो बार आ रहा हो जैसे, इतना ध्यान रख लो, है ना, वैसा सही कुछ होगा। देखो जैसे मान लो आपके पास आ, सोडियम है और क्लोरीन है, ये दो एलिमेंट है, इन्होंने रिएक्ट किया हाइड्रोजन के साथ। अब सोचो सोडियम हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करेगा तो सोडियम हाइड्राइड बनेगा, और अगर क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेगा तो एचसीएल बनेगा। कंडीशन ऐसी है कि इन दोनों का जो मास इसके साथ रिएक्ट कर रहा है उस केस में हाइड्रोजन का मास दोनों के लिए सेम होना जरूरी है। जैसे यहां पर देखो सोडियम है 23, हाइड्रोजन 1, यहां पर हाइड्रोजन 1, क्लोरीन 35.5। यस, तो दोनों में इस हाइड्रोजन का मास कांस्टेंट होना जरूरी है सर, बिल्कुल जरूरी है। तो इस कांस्टेंट मास के साथ जो दूसरा एलिमेंट रिएक्ट कर रहा है उनके मास का रेशियो निकाल लो, कितना मिल रहा है 23:35.5। यही तो करते थे हम लोग किसमें, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन में। तो एक रेशियो आपको ऐसे निकालना है कि जब दो एलिमेंट तीसरे एलिमेंट के साथ रिएक्ट कर रहे हैं और तीसरे एलिमेंट का मास कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट मास के साथ जो दो एलिमेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हैं उनका मास का रेशियो निकालना। निकाल लिया सर। अब एक और रेशियो निकालना है जब ये दोनों एलिमेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हो। ये देखो ये दोनों आपस में रिएक्ट कर रहे हैं, क्या बनाया, NaCl बनाया, इसमें इनका रेशियो क्या है सर, ये सर ये दोनों रेशियो तो सेम है, बिल्कुल सेम है।
लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन ये कहता है कि ये जो दोनों रेशियो आएंगे या तो सेम होंगे या फिर एक दूसरे के मल्टीपल होंगे। ये वो वाला केस है जब दोनों रेशियो सेम है। तो सर कोई ऐसा एग्जांपल दे दो जिसमें मल्टीपल आ जाए। आओ जी एक मल्टीपल वाला एग्जांपल देते हैं। सुनो, सल्फर है, ऑक्सीजन है, दोनों ने हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट किया, क्या बनाया? H2S बनाया, इधर क्या बनाया? H2O बनाया। क्या इन दोनों में हाइड्रोजन का मास कांस्टेंट है? सर बिल्कुल कांस्टेंट है, दो बत्तीस दो सोलह। तो सर इस कांस्टेंट मास के साथ जो दूसरा एलिमेंट रिएक्ट कर रहा है उसके मास का रेशियो निकालो ना। सर वो टू इज टू वन आ रहा है, इसको ऐसे लिख दूं क्या, two into one by one? दादा हाना बोलना, लिख सकता हूं ना ऐसा। अब ये दोनों एलिमेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हैं और क्या बना रहे हैं? SO2 बना रहे हैं। इसमें रेशियो निकालियो जरा, बत्तीस बत्तीस, ये रेशियो कितना है? वन इज टू वन। इसको ऐसे लिख दें क्या, वन, वन बाई वन। अब सोच के देखो ये वाला जो रेशियो है ये इस वाले रेशियो का डबल है भैया, मल्टीपल है। लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन यही कहता है कि ये दोनों रेशियो या तो सेम होंगे या फिर एक दूसरे के मल्टीपल होंगे। फर्स्ट वाला एग्जांपल था सेम वाला, सेकंड वाला एग्जांपल एक दूसरे के मल्टीपल वाला। बताइए यहां तक क्लियर है? तो ये था लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस। ये पांच छह लॉज हैं, इनको आपको इस तरह से ध्यान में रखना है। चलिए फिर आगे चलते हैं और हम लोग बात करने वाले हैं एटॉमिक मास के बारे में। बहुत ही आसान सी चीज है। क्या होता है एटॉमिक मास? नाम से ऐसे लग रहा है ना, एटॉमिक मास मतलब एटम का मास है ना, बिल्कुल सही बात है। एक्चुअली हुआ क्या, एटॉमिक मास कैलकुलेट करने के लिए एक स्टैंडर्ड मास माना जाता है और चेक किया जाता है कि कोई भी एटम इस स्टैंडर्ड मास से कितना गुना हैवी है। अगर कोई एलिमेंट इस एटॉमिक मास से, इस स्टैंडर्ड मास से चार गुना हैवी है अगर कोई एटम, तो उसका एटॉमिक मास चार बोल दिया। अगर कोई आठ गुना हैवी है तो उसका एटॉमिक मास आठ बोल दिया। अगर कोई सोलह गुना हैवी है तो इसका एटॉमिक मास सोलह बोल दिया, है ना। इसको रिलेटिव एटॉमिक मास कहना ज्यादा सही है क्योंकि ये एक स्टैंडर्ड मास के रिलेटिव कैलकुलेट किया गया है। यस, तो अगर मुझे रिलेटिव एटॉमिक मास कैलकुलेट करना हो तो वो स्टैंडर्ड मास क्या होता है? देखो वो बनेगा मास ऑफ एन एटम, एक एटम का mass divided by divided by one by twelve into mass of an atom of carbon twelve. ये है वो स्टैंडर्ड मास। कार्बन ट्वेल्व के एक एटम के मास के वन बाई ट्वेल्थ पोर्शन से कोई भी चीज जितना गुना हैवी होगी वही उसका एटॉमिक मास होगा। मेरी बात समझ में आ रही है क्या? और ये जो नीचे लिखी हुई चीज है दादा, ये जो नीचे लिखी हुई चीज है इसी को बोला जाता है वन ए एम यू या फिर one U. Atomic mass unit बोल दो या फिर यूनिफाइड मास बोल दो, दोनों बात एक ही है। क्लियर है? जैसे हाँ, इसमें एक चीज और ध्यान में रखनी है आपको, ये जो कार्बन ट्वेल्व के एक एटम का मास होता है वन ए एम यू के इक्वल किस किसके होता है? वन ए एम यू बोल दो, वन यू बोल दो, दोनों में से कुछ भी कहो, आपकी श्रद्धा है। ये हो जाएगा बेटा one point one by twelve, one point nine nine into ten to the power minus twenty three.
ये इसके इक्वल होता है ना। कार्बन 12 के एक एटम का मास इतना होता है, और अगर आप इसको डिवाइड करोगे 1.66 into ten to the power minus twenty four gram, आपको ये रिलेशन ध्यान में रखना है। वन यू का ग्राम के साथ रिलेशन आपको पता होना जरूरी है। यस, तो अगर आपको किसी भी एटम का मास निकालना हो तो आप रिलेटिव एटॉमिक मास को यू से मल्टीप्लाई कर सकते हो, है ना। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं, आ, what is, जैसे अगर कोई कहे कि atomic mass of helium, atomic mass of helium is equal to four U है, है ना। Atomic mass of helium four U है, एक एटम का mass, yes, mass of one atom of helium, ऐसे लिख दो, mass of one atom of helium, mass of one atom of helium, बेटा कितना लिखते हो आप लोग, वो होता है सर फोर यू। इसका मतलब यह है कि हीलियम का एक एटम इस स्टैंडर्ड मास से चार गुना हैवी है। अगर कोई कहे mass of one atom of oxygen कितना है, सिक्सटीन यू है, इसका मतलब सिक्सटीन यू का मतलब ऑक्सीजन का एक एटम इस स्टैंडर्ड मास से सोलह गुना हैवी है। यस, क्या ये चीज आपको समझ में आ रही है? क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अगर कोई कहे कि हीलियम के एक एटम का मास फोर यू है, आपसे पूछे उसका रिलेटिव एटॉमिक मास कितना था, आप बोलोगे सर रिलेटिव एटॉमिक मास फोर था, है ना। तो रिलेटिव एटॉमिक मास अपने आप में सिर्फ एक नंबर होता है। ये नंबर ये बताता है कि किसी भी एटम का, किसी भी एलिमेंट का एक एटम कार्बन ट्वेल्व के एक एटम के वन बाई ट्वेल्थ पोर्शन से कितना गुना हैवी है, कितना टाइम्स हैवियर है। बस इतनी सी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। और ये वाला रिलेशन मैंने आपको बता दिया, ये रिलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रहना रखना जरूरी है। यहीं से अगली बात आती है एवरेज एटॉमिक मास की। बेटा एवरेज एटॉमिक मास की जरूरत क्यों पड़ी? बिकॉज आइसोटोप्स थे, है ना। कुछ एलिमेंट ऐसे थे जिनके आइसोटोप्स एग्जिस्ट कर रहे थे, उन आइसोटोप्स की परसेंटेज अबंडेंस डिफरेंट डिफरेंट थी। ऐसे केसेस में हमें एवरेज एटॉमिक मास कैलकुलेट करने की जरूरत पड़ी। जैसे मान लो क्लोरीन की अगर मैं बात करूं तो क्लोरीन का एक आइसोटोप होता है थर्टी फाइव, उसकी परसेंटेज अबंडेंस है सेवेंटी फाइव, और एक क्लोरीन का आइसोटोप है थर्टी सेवन, बेटा उसकी परसेंटेज अबंडेंस कितनी है? उसकी परसेंटेज अबंडेंस है ट्वेंटी फाइव। आपसे पूछा इसका एवरेज एटॉमिक मास कितना होगा, तो फॉर्मूला क्या होता है? एवरेज एटॉमिक मास का फॉर्मूला हो जाएगा atomic mass of isotope one into percentage abundance plus atomic mass of isotope two into इसका परसेंटेज अबंडेंस डिवाइडेड बाय हंड्रेड। और अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो ये थर्टी फाइव पॉइंट फाइव इसके लगभग इक्वल मिलने वाला है आपको। तो एवरेज एटॉमिक मास की जरूरत क्यों पड़ी? आइसोटोप्स वाले केसेस में। डन। और मेरे हिसाब से इसका फॉर्मूला लिखवाने की जरूरत नहीं है आप लोगों को, है ना, समझ में आ ही गया होगा। एवरेज एटॉमिक मास क्या होता है बेटा, चलो लिख ही देते हैं। Atomic mass of isotope one, atomic mass of isotope one है ना, इनटू इट्स परसेंटेज अबंडेंस, है ना, इसका परसेंटेज अबंडेंस ये लिखना है, प्लस अगर यही सेम चीज atomic mass of isotope 2 into इसका परसेंटेज अबंडेंस डिवाइडेड बाय 100, अगर और भी ज्यादा आइसोटोप्स हैं तो यही सेम कैलकुलेशन आप लोग चाहो तो बार-बार कर सकते हो। क्लियर है यहां तक? मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं और सेम चीज है मॉलिक्यूलर मास। भाई ये तो सारी दुनिया जानती है, वाटर का एक मॉलिक्यूल है, अगर मैं आपसे इसका मॉलिक्यूलर मास पूछूं, आप बोलोगे सर जितने भी एटॉमिक मासेस हैं उनका सम कर दो, आपको मॉलिक्यूलर मास मिल जाएगा, है ना। हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 होता है तो 2 हो जाएगा, प्लस 16 इज इक्वल टू 18, है ना। Mass of one atom of H two O कितना हो जाएगा, 18 यू। यस, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना यार। सी एच फोर लिख दिया, कार्बन का एटॉमिक मास 12, सर हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1, ये हो जाएगा सर 16 यू। अरे हाँ ना बोलो दादा, समझ में आया क्या? मॉलिक्यूलर मास तक तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब एक और टर्म आती है जिसका नाम है gram atomic mass and gram molecular mass. क्या होता है ग्राम एटॉमिक मास? सुनना मेरी बात को, मेरी बात को अच्छे से सुनना। अगर मैं आपसे पूछूं what is the relative atomic mass of, relative atomic mass of helium कितना होता है? 4 होता है। यस। अगर आपसे पूछे gram atomic mass of helium कितना होगा, कितना लिख देना? ग्राम लिख देना, 4 ग्राम लिख देना। आप क्या करो, जो रिलेटिव एटॉमिक मास है किसी भी एलिमेंट का उसको ग्राम में एक्सप्रेस कर दो, it becomes, it becomes, it becomes gram atomic mass, ठीक है ना। जैसे अगर मैं कहूं ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का रिलेटिव एटॉमिक मास कितना होता है? Yes, relative atomic mass of oxygen कितना होता है? 16। तो इसका मतलब अगर मैं आपसे पूछूं what is the gram atomic mass of oxygen, आप बोलोगे 16 ग्राम। सर दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि ये जो 4 ग्राम है ये एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास है, जो 16 ग्राम है ये Avogadro number of atoms of oxygen का मास है। तो जो ग्राम एटॉमिक मास होता है वो कितने एटम्स का मास होता है? एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का, और एवोगैड्रो नंबर होता है 6.022 into ten to the power 23। मेरी बात समझ में आ रही है? Yes. Relative atomic mass of helium 4 है, हीलियम के एक एटम का मास होगा 4 यू, हीलियम के एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास होगा 4 ग्राम। ऑक्सीजन के एक एटम का मास होगा 16 यू, ऑक्सीजन के एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास होगा 16 gram. This is the basic difference between relative atomic mass, the atomic mass and gram atomic mass. मेरी बात समझ में आई? पक्का? अगर आपसे कोई कहे what is the molecular mass, है ना, mass of one molecule of water, आपसे कोई कहे वाटर के एक मॉलिक्यूल का मास कितना है, आप बोलोगे सर 18 यू।
यस, और अगर कोई आपसे, जिसको आप मॉलिक्यूलर मास कहते हो, mass of Avogadro number of molecules का मास कितना है, mass of Avogadro number of water का molecule, mass of Avogadro number of molecules of water का मास कितना है, आप बोलोगे 18 gram and this is gram molecular mass. तो अगर आप एटॉमिक मास को ग्राम में एक्सप्रेस कर देते हो it becomes gram atomic mass, और अगर आप मॉलिक्यूलर मास को ग्राम में एक्सप्रेस कर देते हो it becomes gram molecular mass. And what is the basic difference? Difference is that gram atomic mass is the mass of Avogadro number of atoms and gram molecular mass is the mass of Avogadro number of molecules. Clear है क्या दादा? आपको हाँ ना बोलना पड़ेगा। क्या यहां तक कहानी ठीक है? यस, समझ में आ रही मेरी बात? अगर यहां तक सब कुछ ठीक है तो आ जाओ फिर mole concept के बारे में बात कर लेते हैं। मोल क्या होता है और कैसे कैलकुलेट किया जाता है? दादा मोल का आप लोगों ने ये चीज हर जगह लिखी हुई देखी होगी कि जो वन मोल होता है it is the collection of 6.022 into ten to the power 23 particles. Yes, मेरे हिसाब से ये चीज क्लियर है, ठीक है, डन। ये नंबर कहां से आया, कैसे आया, इसको मैंने डिटेल वीडियो में बता रखा है, लेकिन क्योंकि अभी तो हमारे पास वो वाला टाइम नहीं है डिटेल वाला, आप ये वाली चीज ध्यान में रखोगे। वन मोल में इतने पार्टिकल्स होते हैं। और मोलर मास क्या होता है? मोलर मास जो होता है वो होता है mass of one mole of substance. अरे बोलना दादा, mass of one mole of substance. Yes, one mole के मास को, वन मोल के मास को बोला जाता है क्या? Molar mass. अगर मैं एटम्स की बात करूं, अगर मैं एटम्स की बात करूं, एटम्स के लिए मोलर मास किसके इक्वल होगा? एटम्स के लिए दादा मोलर मास होता है equal to gram atomic mass. Yes, और मॉलिक्यूल्स के लिए, मॉलिक्यूल्स के लिए मोलर मास किसके इक्वल होगा? जल्दी से बोल दो। Molar mass is equal to gram molecular mass. कोई अगर पूछे सर ये कहां से आया, अरे भाई अपना दिमाग यूज कर। मोलर मास मतलब इतने एटम्स का मास एटम के लिए, और इतने एटम्स के मास को ही क्या कहते हो आप? ग्राम एटॉमिक मास कहते हो। भाई मोलर मास अगर मॉलिक्यूल की कहूं, इसका मतलब मोलर मास मतलब एक मॉलिक्-, एक मोल मॉलिक्यूल का मास, और एक मोल में एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं, और एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के मास को ही ग्राम मॉलिक्यूलर मास कहा जाता है। बोलो बोलो, क्लियर है? अच्छा सर और भी कोई फॉर्मूले हैं क्या मोल कैलकुलेट करने के? बिल्कुल है बेटा, मोल कैलकुलेट करने के तीन फॉर्मूले मैं आपको बता रहा हूं, उससे आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। सबसे पहला फॉर्मूला सारी दुनिया जानती है, given mass upon molar mass. बताइए, सबसे पहला आपको किसी भी सब्सटेंस का मास गिवन होगा, आप उस मास को मोलर मास से डिवाइड कर दो, आपको मोल मिल जाएगा। दूसरा, given number of particles, yes, इसको आप किससे डिवाइड कर दो? इसको डिवाइड कर दो मेरे भाई एवोगैड्रो नंबर से। सर यहां पार्टिकल क्या हो सकते हैं? पार्टिकल यहां पर दादा एटम्स भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं और आयंस भी हो सकते हैं। मेरी बात आपको समझ में आ रही है क्या? और तीसरा फॉर्मूला, तीसरा फॉर्मूला वो होता है volume of gas at STP, और ये होना चाहिए किसमें? ये गैस के लिए होता है बेटा, लीटर्स में होना चाहिए, डिवाइडेड बाय 22.7।
यस, 22.7 एग्जैक्ट वैल्यू होती है। सर ये एसटीपी क्या होता है? एसटीपी होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, 0 केल्विन और, सॉरी 0 डिग्री सेल्सियस और 1 बार प्रेशर। इस कंडीशन को स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर बोला जाता है। किसी भी गैस का 1 मोल 22.7 लीटर वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है एसटीपी। तो अगर आपके पास वॉल्यूम है गैस का, अगर आपने उसको 22.7 से डिवाइड कर दिया, आपको मिल जाएगा मोल। ये तीन फॉर्मूले हैं, कोई सा भी क्वेश्चन आए मोल का, आप लोग इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हो। यस, मेरी बात समझ में आ गई। मोल को कैलकुलेट करना है इसमें, तो आप इस तरह से कहानी देख सकते हो, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। तीन ही फॉर्मूले होते हैं mole concept कैलकुलेट करने के, ठीक है। आओ फिर मोल हमने सीख लिया, अब इसके बाद हम लोग एक परसेंटेज कंपोजिशन नाम की चिड़िया होती है, छोटी सी चीज, इसमें कोई बहुत लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, ये भी मैं आपको समझा देता हूं। परसेंटेज कंपोजिशन का मतलब क्या है कि किसी भी आपके, आपके सामने क्या गिवन होगा, आपके सामने जैसे अगर मैं कहूं NaOH है, आपसे क्वेश्चन ये पूछेगा कि what is the percentage composition of NaOH। तो परसेंटेज कंपोजिशन का मतलब है इस NaOH में जितने भी एलिमेंट्स प्रेजेंट है उन सारे एलिमेंट्स का मास परसेंटेज बता दो, है ना, कि ये वाला एलिमेंट इतना परसेंट है, ये वाला एलिमेंट इतना परसेंट है, ये वाला एलिमेंट इतना परसेंट है, आपने उसका परसेंटेज कंपोजिशन बता दिया। कैसे? सबसे पहले आप इसका मोलर मास कैलकुलेट करो, कितना होता है बेटा? सर इसका मोलर मास आएगा देखो 23 प्लस 16 प्लस 1, सर ये हो गया 40। यस, अगर मैं आपसे पूछूं मास परसेंट ऑफ सोडियम कितना होगा, आप बोलोगे सर सोडियम का मास है 23, टोटल मास है 40 into hundred percent, this is the mass percent of sodium. अगर मैं आपसे पूछूं what is the mass percent of oxygen, वो कितना होगा? वो होगा 16 अपॉन 40 इंटू हंड्रेड परसेंट। और अगर आपसे पूछे मास परसेंट ऑफ हाइड्रोजन, तो वो होगा 1 अपॉन 40 इंटू हंड्रेड परसेंट। ये तीनों का आपने मास परसेंट कैलकुलेट कर दिया, इसका मतलब आपने परसेंटेज कंपोजिशन बता दिया किसका? NaOH का। मेरी बात समझ में आ गई? तो परसेंटेज कंपोजिशन का मतलब यही है कि किसी भी सब्सटेंस में जितने भी डिफरेंट एलिमेंट्स प्रेजेंट है उन सारे एलिमेंट्स का परसेंटेज आपको डिफाइन करना है, that is mass percent of that element. And अगर आपने सारे एलिमेंट का बता दिया, इसका मतलब आपने परसेंटेज कंपोजिशन बता दिया उस गिवन सब्सटेंस का। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया सर, एकदम बढ़िया समझ में आ रहा है। अब इसके बाद एक छोटी सी कहानी और देखते हैं, उसका नाम है empirical formula and molecular formula. ये क्या चीज होती है देखो, आपने बेंजीन का नाम सुना है बेटा, बेंजीन का अगर मैं आपसे फॉर्मूला पूछूं तो वो क्या फॉर्मूला होता है? सी सिक्स एच सिक्स होता है कि नहीं होता, बताओ। अरे भाई बेंजीन का अगर आपसे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पूछे, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पूछे तो क्या होता है? वो होता है सर सी सिक्स एच सिक्स। इसका मतलब इस फॉर्मूले से क्या पता लग रहा है मुझे? इस फॉर्मूले से यह पता लग रहा है कि बेंजीन के एक मॉलिक्यूल में 6 एटम्स कार्बन के हैं और 6 एटम्स हाइड्रोजन के हैं। मुझे उन एटम्स का एग्जैक्ट नंबर पता लग रहा है।
लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बेंजीन में ही चेक कर लो, बेंजीन में ही चेक कर लो, कार्बन और हाइड्रोजन का सिंपलेस्ट रेशियो कितना होगा, तो बेटा सिंपलेस्ट रेशियो होगा वन इज टू वन। इस सिंपलेस्ट रेशियो को जो फॉर्मूला बताता है उस फॉर्मूले को बोला जाता है इंपेरिकल फॉर्मूला। इस सिंपलेस्ट फॉर्मूले से जो फॉर्मूला बनेगा, आपसे कोई पूछे बेंजीन का इंपेरिकल फॉर्मूला क्या है, आप उसको पता क्या बोलोगे? आप बोलोगे सी एच। क्यों? क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन का जो सिंपलेस्ट रेशियो है वो कितना है सर? वो वन इज टू वन है। तो इस सिंपलेस्ट रेशियो से जो फॉर्मूला बनेगा वो होगा एम्पेरिकल फॉर्मूला, और एग्जैक्ट नंबर से जो फॉर्मूला बनेगा वो होगा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। यस, आप लोगों ने ग्लूकोज का नाम सुना होगा। यस, अगर मैं कहूँ ग्लूकोज की, तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है? Six six H twelve O six होता है। इसका मतलब एक मोल ग्लूकोज में छह एटम कार्बन, बारह एटम हाइड्रोजन और six atoms of oxygen are present. अगर मैं आपसे कहूँ कि इंपेरिकल फॉर्मूला ऑफ ग्लूकोज क्या होगा, तो जल्दी से बता दीजिए क्या हो जाएगा। वो हो जाएगा सर इनका सिंपलेस्ट रेशियो ले लो, दादा जल्दी बोलना है यार, one is to two is to one होगा कि नहीं होगा, तो फॉर्मूला बन जाएगा C H two O. This is your empirical formula of glucose. एक रिलेशन होता है, यस, एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, रिलेशन होता है कि molecular formula is equal to N into empirical formula. ये एक रिलेशन होता है। अब आप बोलोगे सर ये एन क्या होता है, सर ये एन क्या है, तो दादा एन होता है N is equal to, N is equal to molecular formula mass, N is equal to molecular formula mass divided by empirical formula mass. Yes, molecular formula mass divided by empirical formula mass. Molecular formula mass को एम्पेरिकल फार्मूला मास से डिवाइड कर दो, एन मिल जाएगा। एन मिल गया तो इसको एम्पेरिकल फार्मूला से मल्टीप्लाई कर दो, आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला मिल जाएगा। क्या मेरी बात यहाँ तक क्लियर है? यस, हाँ ना बोलो बेटा, यहाँ तक ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा और हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है स्टोइशियोमेट्री एंड स्टोइशियोमेट्रिक कैलकुलेशंस। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि स्टोइशियोमेट्री क्या होती है। बेटा रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की क्वांटिटी के बीच जो रिलेशन होता है उस रिलेशन को बोला जाता है स्टोइशियोमेट्री। जैसे हम लोग कहते हैं ना, इतने ग्राम रिएक्टेंट से इतना ग्राम प्रोडक्ट बनेगा, ये एक रिलेशन है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की क्वांटिटी के बीच, उस रिलेशन को बोला जाता है स्टोइशियोमेट्री। और उस रिलेशन पे बेस्ड जो भी कैलकुलेशन होंगी उनको बोला जाएगा स्टोइशियोमेट्रिक कैलकुलेशंस। जैसे अगर मैं एक एग्जांपल लिखूं, इसके लिए आपकी रिएक्शन बैलेंस होनी जरूरी है बेटा। देखो एक बैलेंस रिएक्शन लिखी है H two plus C L two gives to H C L. एक आपके सामने बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन है। मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि अगर आपने इसका वन मोल लिया, इसका वन मोल इसके वन मोल के साथ रिएक्ट करके इसका टू मोल बनाता है, दैट इज स्टोइशियोमेट्री। मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ वन मोल मतलब दो ग्राम, इसका दो ग्राम इसके 71 ग्राम, इसका वन मोल मतलब 71 ग्राम, इसके साथ रिएक्ट करके 73 ग्राम का फॉर्मेशन करता है। यह भी इस रिएक्शन की क्या एक स्टोइशियोमेट्री है। मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ वन मोल मतलब 22.7 litre of H two reacts with one mole मतलब 22.7 litre of C L two to gives 2 into 22.7 litre of HCl at STP। तो ये जो क्वांटिटी के बीच रिलेशन है, this relation is known as stoichiometry. यहां पर जो कोफिशिएंट है 1 1 और ये वाला coefficient 2, these coefficients are known as stoichiometric coefficients, है ना। और इन रिएक्शन, इन रिलेशंस पे जो भी कैलकुलेशन आप करोगे उन कैलकुलेशंस को बोला जाएगा स्टोइशियोमेट्रिक कैलकुलेशंस, ठीक है। बहुत बढ़िया सर। यहीं पे एक छोटा सा टर्म आता है जिसका नाम है बेटा परसेंटेज प्योरिटी और साथ में आता है परसेंटेज यील्ड, ठीक है। ये क्या होता है सर, इस चीज को हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस के थ्रू समझ सकते हैं। इसमें कोई थ्योरी नहीं है बेटा, इसमें कोई थ्योरी नहीं है, इसमें सिर्फ क्वेश्चंस की बात होगी। दो क्वेश्चन आपके सामने लिखे हैं, इन दोनों क्वेश्चन से आपको समझ में आएगा कि what is, uh, percentage purity and what is percentage yield. आपके सामने लिखा है कि 200 ग्राम आपके पास कैल्शियम कार्बोनेट है, लेकिन उसका परसेंटेज प्योरिटी कितना है, 95% प्योर है। इसका मतलब अगर मैं तुमसे पूछूं mass of, mass of pure calcium carbonate कितना है, तो तुम बोलोगे कि 200 का 95% जो है ये आपका प्योर है। मेरी बात समझ में आ गई क्या? यस। क्या ये 190 केजी है? ये आपका प्योर कैल्शियम कार्बोनेट है। अग-, और हमसे कहा है कि अगर आपने इसको हीट कर दिया तो कितना कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा। सारी दुनिया जानती है कि कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करने से कैल्शियम ऑक्साइड प्लस CO2 बनता है। यस, इसकी स्टोइशियोमेट्री क्या कह रही है दादा कि इसके 1 मोल से इसका 1 मोल बनेगा। बोलो 1 मोल का मतलब 100 ग्राम, आप चेक कर लेना भले विश्वास ना हो तो, और इसका 1 मोल मतलब 56 ग्राम। आप पता क्या बोलोगे? आप बोलोगे अगर आपके पास 100 किलोग्राम कैल्शियम कार्बोनेट होता तो उससे 56 किलोग्राम कैल्शियम ऑक्साइड बनता, लेकिन हमारे पास कैल्शियम कार्बोनेट कितना है सर? 190 केजी कैल्शियम कार्बोनेट है, तो उससे कितना कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा? 56 अपॉन 100 इंटू 190 केजी। यस, किसी फॉर्मूले के चक्कर में मत पड़ो, कुछ रटने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अपना दिमाग का यूज करो और ऐसी कैलकुलेशंस बड़े आराम से आप लोग सॉल्व कर सकते हो। वैसा ही एक और क्वेश्चन आया जिसमें आपसे परसेंटेज यील्ड पूछी है, what is the percentage yield of product. क्या कह रहा है क्वेश्चन? लिखता है कैल्शियम कार्बोनेट रिएक्ट कर रहा है किसके साथ? वो रिएक्ट कर रहा है साहब कैल्शियम सल्फेट के साथ, है ना, सॉरी H2SO4 के साथ, और H2SO4 के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा? कैल्शियम सल्फेट बनाएगा, H2O बनाएगा, साथ में CO2 बनाएगा। यस, अगर मैं इसका 1 मोल ले लूं, इसका ये बैलेंस रिएक्शन है, कोई दिक्कत है ही नहीं, इसके 1 मोल से इसका भी 1 मोल बनेगा कि नहीं बनेगा, चेक कर लो। और इसका 1 मोल मतलब 100 ग्राम, आप चाहो तो चेक कर सकते हो, इसके 100 ग्राम से इसका 1 मोल बनेगा। इसका 1 मोल कितना ग्राम आ रहा है? देखो ये आ गया 40, ये है 32 और ये है 64।
हाँ कैलकुलेट करो, देखिए कितना हो गया, चार और दो छह और दस और हाँ एक सौ छत्तीस ग्राम। चेक करना बेटा, क्या इतना ही मिला है क्या? इसका वन मोल मतलब 136 ग्राम आएगा क्या? चेक करो देखिए जल्दी से, बिल्कुल 136 ग्राम आएगा। इसके 100 ग्राम से ये 136 ग्राम बनेगा। लिख सकता हूं मैं ऐसा कि अगर आपके पास 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट होता तो उससे 136 ग्राम कैल्शियम सल्फेट बनता कि नहीं बनता? क्वेश्चन में दे रखा है कैल्शियम कार्बोनेट कितना है, 300 ग्राम है, तो 100 से इतना बन रहा है तो 300 ग्राम से कितना बनेगा, इसका जस्ट तिगुना बन जाएगा, into three gram calcium carbonate. This is your percentage, कितना ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट एक्चुअली बना है। क्वेश्चन में क्या दिया है, 272 ग्राम। यह है इतना कैल्शियम कार्बो, कितना, इतना कैल्शियम सल्फेट आपको एक्चुअली मिला है, लेकिन मिलना कितना चाहिए था सर, इतना मिलना चाहिए था, मिला कितना है 272 gram. What is the percentage yield? Percentage yield क्या होती है? परसेंटेज यील्ड होती है एक्चुअली कितना मिला था डिवाइडेड बाय कितना मिलना चाहिए था स्टोइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग इनटू 100%। इसको कैलकुलेट कर लेना, तो यही हमारा फाइनल सॉल्यूशन होगा। मेरी बात समझ में आ गई क्या? तो what is percentage yield? Percentage yield is कितना एक्चुअली मिला है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि, अ, प्रैक्टिकल यील्ड, है ना, एक्चुअली कितना मिला है डिवाइडेड बाय कितना मिलना चाहिए था theoretically, this is your theoretical yield into 100%। तो ये होती है परसेंटेज यील्ड। आप फॉर्मूला मैं आपसे नहीं कहूंगा, उसको रटने की जरूरत नहीं है, आप तो सिर्फ स्टोइकियोमेट्री लिखो, आप ये कैलकुलेट करो कि कितना मिलना चाहिए था, एक्चुअली कितना मिला वो क्वेश्चन में गिवन है, तो एक्चुअली जो मिला डिवाइडेड बाय कितना मिलना चाहिए था इनटू 100% कर देना, आपको परसेंटेज यील्ड मिल जाएगी उस पर्टिकुलर रिएक्शन की। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसके बाद हम लोग आगे चलेंगे और बात करेंगे लिमिटिंग रिएजेंट की, है ना। लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है? जैसे मान लो दो रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, A plus B gives product. ये दो रिएक्टेंट है, इनमें से एक रिएक्टेंट ऐसा होगा जो सारा का सारा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, जो सारा का सारा प्रोडक्ट में खत्म हो जाएगा। वो जो रिएक्टेंट होता है जो सारा का सारा प्रोडक्ट में कंज्यूम हो जाए, उस पर्टिकुलर रिएक्टेंट को बोला जाता है लिमिटिंग रिएजेंट। एक रिएजेंट ऐसा होगा जो खत्म नहीं होगा, उसका कुछ अमाउंट अभी भी रिएक्शन मिक्सचर में बचा रहेगा, that is your excess reagent. जो ज्यादा है वो एक्सेस रिएजेंट, जो कम है that is your limiting reagent, जो सारा का सारा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है ना। और अगर आपको कितना अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बना है यह पता लगाना हो तो वो आपको किससे पता लगेगा, लिमिटिंग रिएजेंट से पता लगेगा। अब बात यह आती है कि सर हमें कैसे पता लगेगा कि इस रिएक्शन में लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा है और कौन सा नहीं है। मैं आपके सामने एक बहुत ही बढ़िया सा एग्जांपल दे रहा हूं। N two plus three H two gives two N S three.
यस, ये रिएक्शन दी है आपके सामने, क्वेश्चन में गिवन है। क्या गिवन है? इसके मोल है तीन मोल, इसके मोल दे रखे हैं पांच मोल, और हमसे क्वेश्चन में पूछा है NH3 कितना बनेगा। सबसे पहले मुझे पता लगाना है इसमें लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा होगा। कैसे पता लगाऊं? यहां पर लिखा हुआ देखो, आप क्या करो, जो गिवन नंबर ऑफ मोल्स है उसको डिवाइड कर दो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से। इसके गिवन नंबर ऑफ मोल्स है थ्री, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वन, कितना मिल गया? थ्री मिल गया। इसके गिवन मोल्स है फाइव, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है थ्री, ये कितना मिलेगा? लेस देन टू मिलेगा। तो given moles upon stoichiometric coefficient जिस रिएक्टेंट के लिए कम हो, जिस रिएक्टेंट के लिए मिनिमम हो, वही रिएक्टेंट आपका लिमिटिंग रिएजेंट होता है। तो इसके लिए थ्री है, इसके लिए लेस देन टू है, इसका मतलब जो H2 होगा सर ये है हमारा लिमिटिंग रिएजेंट। सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट का पता लगाओगे। अगर आपको लिमिटिंग रिएजेंट का पता लग गया, अब आप बता सकते हो कि प्रोडक्ट का प्रोडक्ट कितना बनने वाला है। आप बोलोगे सर कैसे पता लगाएं? देखो आप कहोगे कि अगर थ्री मोल H2 होता, देखना स्टोइकियोमेट्री देख दादा, अगर थ्री मोल H2 होता तो उससे टू मोल NH3 बनता कि नहीं बनता? दादा हाँ ना बोलना पड़ेगा यार। यस, और हमारे पास है कितना एक्चुअली सर? हमारे पास पांच मोल H2 है, उससे two by three into five mole NH3 बनने वाला है। ठीक है सर, कैसे पता लगता है कि इस क्वेश्चन में लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट लगाना है? कान खोल के सुन लेना और गांठ बांध लेना, कसम खा लेना, भूलोगे नहीं, और कसम मेरी मत खाना, अपने हिसाब से देख लेना। क्या कह रहा हूं, अगर किसी भी क्वेश्चन में एक से ज्यादा रिएक्टेंट के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन हो, कान खोल के सुन लो वापस, अगर किसी क्वेश्चन में एक से ज्यादा रिएक्टेंट के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है तो उसमें हमेशा आपको लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा। इस क्वेश्चन में एक से ज्यादा रिएक्टेंट के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन थी, हमेशा सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट निकालो और लिमिटिंग रिएजेंट से प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करो। डन। और लिमिटिंग रिएजेंट निकालने का तरीका आपके सामने है। गिवन नंबर ऑफ मोल्स को स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड कर दो, जिसके लिए रेशियो कम आए वही आपका लिमिटिंग रिएजेंट होगा। डन। लिखा है गिवन नंबर ऑफ मोल्स को स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड कर देना। ठीक है ना दादा? ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा। हमारे पास इन सब के क्वेश्चंस करने जितना टाइम है नहीं, तो हम क्वेश्चन वैसे भी नहीं कर सकते। ठीक है ना, क्वेश्चंस मैंने वन शॉट में करवा रखे हैं, आप लोग चाहो तो वहां से भी देख सकते हो। आइए इस चैप्टर का सबसे लास्ट पोर्शन जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, that is your concentration terms. और सबसे पहली कंसंट्रेशन टर्म जिसके बारे में मैं बताने वाला हूं वो है परसेंटेज। सारी दुनिया जानती है भाई, परसेंटेज में देखो सबसे पहले आता है मास परसेंट, उसको बोला जाता है परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। क्या होता है? जैसे मान लो सॉल्यूट का मास परसेंट निकालना है तो mass of solute divided by mass of solution into hundred percent. Mass of solute divided by mass of solution into 100%, that is your mass percentage.
है ना। अगर आपसे कोई कहे कि percentage W by V, mass upon volume percentage, ये क्या होता है सर? ये होता है mass of solute divided by volume of solution. नीचे क्या आएगा आज? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, है ना, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन एमएल में और ऊपर वाला ग्राम में इनटू हंड्रेड परसेंट। मेरी बात समझ गए क्या? अगर कोई आपसे कहे percentage V by V, volume percent कितना है, तो ऊपर आएगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट, नीचे आएगा volume of solution into hundred percent. दादा ये तो हम लोगों ने बहुत बार कैलकुलेट किया ना यार, भाई परसेंटेज निकालना सारी दुनिया जानती है कि नहीं जानती? अगर मास का परसेंटेज निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला, वॉल्यूम का परसेंटेज निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला, और मास अपॉन वॉल्यूम का परसेंटेज निकालना है, ऊपर सॉल्यूट का मास, नीचे volume of solution into hundred percent, ये आ जाएगा परसेंटेज। यस, और कॉन्सेंट्रेशन का मतलब सारी दुनिया जानती है। अगर कोई कहे आपसे कि एक सॉल्यूशन है उसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, इसका मतलब उसमें अमाउंट ऑफ सॉल्यूट ज्यादा है। किसी भी सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन क्या बताती है कि उस सॉल्यूशन में सॉल्यूट का कितना अमाउंट प्रेजेंट है। जितना ज्यादा अमाउंट सॉल्यूट प्रेजेंट है, इसका मतलब उसकी कॉन्सेंट्रेशन भी उतनी ही ज्यादा है। As simple as that. Done. अच्छा, फिर उसके बाद अगली जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म है वो आती है मोल फ्रैक्शन, जिसको काई से दिखाया जाता है। यस, मान लेते हैं एक सॉल्यूशन है दादा, उस सॉल्यूशन के दो कंपोनेंट है ए और बी, मतलब उसमें दो चीजें प्रेजेंट है ए और बी। ए की जो मोल्स हैं वो है Na, बी के जो मोल्स हैं वो है एनबी। अगर मैं आपसे कहूं what is the mole fraction of A, क्या हो जाएगा? ए के मोल डिवाइड बाय टोटल मोल। अरे दादा ये तो हम लोगों ने पढ़ा है यार बहुत बार। अगर मैं आपसे कहूं what is the mole fraction of B, वो क्या हो जाएगा? बी के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। और अगर आप दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम करोगे वो कितना मिलेगा? वन मिलेगा। दूसरी चीज, ये वाली जो क्वांटिटी है वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। टेम्परेचर इंडिपेंडेंट क्यों है? क्योंकि इसके फॉर्मूले में कहीं पर भी वॉल्यूम आ ही नहीं रहा, और वॉल्यूम नहीं आ रहा तो आपका टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी भी नहीं होगी, क्योंकि जो मास होता है, मास कभी भी टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करता है। मेरी बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। अगली कॉन्सेंट्रेशन टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको कहा जाता है मोलैरिटी। यस, क्या होती है मोलैरिटी? भाई फॉर्मूला सारी दुनिया जानती है, सॉल्यूट के moles, yes, divided by volume of solution. और ये जो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है ये किसमें होना चाहिए? लीटर्स में होना जरूरी है। यस, इनटू हंड्रेड परसेंट होगा कि नहीं होगा? अगर आपके पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन एमएल में है तो ऊपर, अरे हंड्रेड परसेंट क्यों लिखा है? हाँ, अगर आपके पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन एमएल में है, इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पहला क्वेश्चन पूछा जाता है ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है या फिर इंडिपेंडेंट? आप बोलोगे सर इसके फॉर्मूले में, इसके फॉर्मूले में वॉल्यूम आ रहा है और जो वॉल्यूम होता है वो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, इसका मतलब मोलैरिटी भी टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। फिर आपसे पूछा जाएगा इसकी यूनिट क्या होगी? आप बोलोगे सर इसकी यूनिट होती है मोल पर लीटर। क्या होती है? मोल पर लीटर, या फिर आप क्या लिख सकते हो? मोलर लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? मोलर लिख सकते हो, है ना। एक डाइल्यूशन लॉ होता है, यस, डाइल्यूशन के लिए हम लोग बात कर लेते हैं। मान लो आपके पास एक सॉल्यूशन है जिसकी मोलैरिटी M1 है और वॉल्यूम V1 है, आपने उसको डाइल्यूट कर दिया, मोलैरिटी M2 हो गई, वॉल्यूम V2 हो गया, तो मोलैरिटी आफ्टर डाइल्यूशन अगर आपको निकालना हो तो ये फॉर्मूला यूज करोगे M1 V1 is equal to M2 V2। What is M2? M2 is molarity after dilution. Yes, molarity after dilution. और डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है? वाटर का एडिशन करना, सॉल्वेंट ऐड करना, उसको हम लोग डाइल्यूशन कहते हैं, है ना। एक और चीज देखो, आपके पास एक सॉल्यूशन है जिसकी मोलैरिटी M1 है और वॉल्यूम V1 है, उसी सब्सटेंस का एक और दूसरा सॉल्यूशन है जिसकी मोलैरिटी M2 और वॉल्यूम V2 है। आपने क्या किया, इन दोनों को मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद सॉल्यूशन की मोलैरिटी M3 और वॉल्यूम V3, एक फॉर्मूला होता है, यस, क्या फॉर्मूला लिखोगे सर? ये होता है M1 V1 plus M2 V2 is equal to M3 V3। ये वाला फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं किसके लिए? ये वाला हम लोग फॉर्मूला यूज करते हैं जब आपने एक ही सब्सटेंस के दो सॉल्यूशंस को मिक्स कर दिया हो, उस केस में ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो। डन, कोई दिक्कत नहीं है, वेरी गुड। एक और फॉर्मूला होता है, अगर मान लो आपको मास परसेंट दिया हुआ है, है ना, अगर आपको मास परसेंट दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो। एक्स क्या है? एक्स है मास परसेंट, क्वेश्चन में दे दिया मास परसेंट, सॉल्यूट का मास परसेंट। डी क्या है? डी है डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस, डेंसिटी है सॉल्यूशन की ग्राम पर एमएल में, और ये एमबी क्या है? This is your molar mass of solute, molar mass of solute, है ना। मान लो क्वेश्चन में ऐसा दिया है 98% W by W, yes, H two S O four, तो ये x का वैल्यू कितना हो गया? 98 हो गया। मास परसेंट ऑफ सॉल्यूट आपको क्वेश्चन में दिया हुआ हो, डेंसिटी अगर आपको क्वेश्चन में दी हुई है सॉल्यूशन की, और आपसे मोलर मास और आपसे मोलैरिटी पूछा हो, तो आप ये फॉर्मूला डायरेक्ट लगा सकते हो, 10 into x into D divided by M B, M B is molar mass of solute, इस बात को याद रखें। डन, वेरी गुड। अब इसके बाद आगे चलते हैं और बात करते हैं मोलैलिटी की। बहुत ही आसान सा फॉर्मूला है, स्मॉल एम से दिखाया जाता है, ये होता है साहब moles of solute, moles of solute divided by, divided by mass of solvent, है ना। नीचे दादा मास आ जाता है किसका? सॉल्वेंट का, और ये सॉल्वेंट का मास किसमें होना जरूरी है? केजी में। अगर ग्राम में है ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना, केजी में मिल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन, क्या ये टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी? आप लोग बोलोगे सर नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि इस फॉर्मूले में कहीं पर भी वॉल्यूम नहीं आ रहा। यस। दूसरी चीज, इसकी यूनिट क्या होगी? आप बोलोगे सर मोल पर केजी या फिर मोलल। क्या होगा? मोल पर केजी या फिर मोलल, ये इसकी यूनिट हो जाएंगी। बहुत ही आसान सी चीज है। एक बेटा रिलेशन होता है किस किस के बीच, एक रिलेशन होता है, relation between molality and mole fraction. Yes, molality और मोल फ्रैक्शन में एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है? मैं लिख देता हूं दूसरे पेन से, molality is equal to Chi B upon chi A into thousand upon M A. Sir ये एम ए क्या है? This is your molar mass, किसका? मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, है ना। आपको सॉल्वेंट का मोलर मास गिवन होगा। ये काई ए क्या है? This is your mole fraction of solvent. और काई बी क्या है? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट। ये रिलेशन होता है, आप इस रिलेशन को डायरेक्ट याद रखें। अगर क्वेश्चन में आपको मोल फ्रैक्शन दिए हुए हो सॉल्यूट का, तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, X B chi B upon chi B chi A into thousand upon M A, and M A is molar mass of solvent. Done. अच्छा, एक और रिलेशन होता है, है ना, वो रिलेशन भी आपको पता होना जरूरी है, किस किस के बीच। Density is equal to molarity into one upon molality M B upon thousand. Yes, और जितने भी आ, आ, जो आपके सामने लिखा है, अगर पूछे आपसे व्हाट इज डी, डी क्या है बेटा? D is your density. M, capital M क्या है? पता बोलना यार, व्हाट इज कैपिटल एम? अरे भाई कैपिटल एम क्या है? कैपिटल एम इज मोलैरिटी। क्या है? Molarity. What is small M? Small M is molality. Yes, और एम बी क्या है? एम बी है मोलर मास ऑफ सोल्यूट। क्या है? मोलर मास ऑफ सोल्यूट। तो ये वाला फॉर्मूला आपके सामने लिखा है, डेंसिटी, मोलैरिटी और मोलैलिटी में ये फॉर्मूला होता है। जनरली क्वेश्चन में क्या होता है, डेंसिटी, मोलैरिटी और मोलैलिटी में से एक चीज गिवन नहीं होती, बाकी दो चीज गिवन होके तीसरी चीज आपसे पूछता है। आप इस फॉर्मूले को यूज करके बड़े आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। Done, very good. अब इसके बाद बहुत ही आसान आसान सी कंसंट्रेशन टर्म्स बची है। पीपीएम, बेटा पीपीएम क्या होता है? पार्ट्स ऑफ ए कंपोनेंट, है ना, divided by total parts present in solution, total parts of solution into into ten to the power six, into ten to the power six. ये होता है पीपीएम। पार्ट्स का क्या मतलब है? जैसे मान लो आपको सॉल्यूट का मास दिया हुआ है, सॉल्वेंट सॉल्यूशन का मास दिया हुआ है, तो mass of solute upon mass of solution into ten to the power six अगर आपने कर दिया, इसका मतलब आपने उस सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन बता दी, किसमें? पीपीएम में। और ये वाली पीपीएम कब यूज की जाती है कंसंट्रेशन टर्म? जब आपका अमाउंट ऑफ सॉल्यूट बहुत ही कम होता है। जैसे आपने देखा होगा पानी में कितना ऑक्सीजन डिसॉल्व है, ये पता लगाने के लिए कंसंट्रेशन हमेशा आपको किसमें मिलेगी? पीपीएम में मिलेगी। अगर मैं बात करूं पीपीबी की, पार्ट्स पर बिलियन, तो एज इट इज ऊपर नीचे सेम रखना है। वहां टेन टू द पावर सिक्स से मल्टीप्लाई किया था, यहां टेन टू द पावर नाइन से मल्टीप्लाई करना है, बाकी सारी चीज एज इट इज सेम है। डन। ये दोनों कंसंट्रेशन टर्म्स सिर्फ और सिर्फ तभी यूज की जाती है जब सॉल्यूट का कंसंट्रेशन बहुत ही कम होता है, जब सॉल्यूट का अमाउंट बहुत ही कम होता है। अगली कंसंट्रेशन टर्म हम लोग बात करेंगे फॉर्मेलिटी। फॉर्मेलिटी जनरली जो होती है आपके जो आयोनिक कंपाउंड्स होते हैं, आयोनिक सॉलिड्स, उनके लिए डिफाइन होती है, है ना। आयोनिक सॉलिड्स की मोलैरिटी को मैं फॉर्मेलिटी कह सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका? फॉर्मेलिटी का फॉर्मूला होता है बेटा given mass ऑफ सॉल्यूट, है ना, सॉल्यूट का mass divided by formula mass of solute, formula mass of solute, है ना, और into volume of solution, into volume of solution. बेटा ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें होना चाहिए, लीटर में होना जरूरी है। और अगर ये लीटर में है, एमएल में दिया हुआ हो तो यहां ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना, आपका काम बन जाएगा, है ना। जैसे अगर मैं तुमसे कहूं सोडियम क्लोराइड NaCl बोला जाता है, NaCl का फॉर्मूला मास कितना होगा, है ना, फॉर्मूला मास आयोनिक सॉलिड्स के लिए डिफाइन होता है। फॉर्मूला मास हो जाएगा सर सोडियम का 23, क्लोरीन का 35.5। तो कैलकुलेशन बिल्कुल वैसी ही है जैसी कि हम लोग क्या कैलकुलेट करते हो, मोलिकुलर मास। मोलिकुलर मास जैसी ही कैलकुलेशन है एज इट इज, नाम दे दिया सिर्फ फॉर्मूला मास किसके लिए, आयोनिक सॉलिड्स के लिए। क्लियर है? तो ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म थी फॉर्मूला, फॉर्मेलिटी। अब इसके अलावा एक और कॉन्सेंट्रेशन टर्म होती है नॉर्मेलिटी, जिसको हम लोग रेडॉक्स के साथ पढ़ेंगे, इस चैप्टर के साथ नहीं करने वाले, ठीक है। तो चलिए फिर, thank you so much for watching this session. मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो 45 मिनट्स मैंने आपको लोगों के लगभग लिए हैं, इन 45 मिनट्स में आपने इस चैप्टर के जितने भी फॉर्मूले हैं, जितने भी छोटे-छोटे से जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो माइंड मैप में आपको याद होने जरूरी है, इसको मैं आपसे एक हाथ जोड़ के और विनती है कि इस आ, सेशन को आप वो वन शॉट सेशन से कभी कंपेयर ना करें। माइंड मैप सेशंस का बिल्कुल मोटिव डिफरेंट है कि एक पूरे चैप्टर का सीक्वेंसिंग समझ में आ जाए, उसमें कौन-कौन से फॉर्मूले हैं वो समझ में आ जाए, इसके लिए माइंड मैप सीरीज बनाई गई है, ठीक है। तो thank you so much for watching this session. Next session में हम लोग वापस आपसे मिलेंगे एक नया चैप्टर स्ट्रक्चर ऑफ एटम के साथ। तब तक सारे लोग अपना ख्याल रखें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और पढ़ाई जरूर करते रहें बेटा, क्योंकि काम तो पढ़ने से चलेगा, सिर्फ मुस्कुराने से नहीं। चलिए फिर, tata, bye bye, love you all.